की तिथि 2 मई 2021 दिन रविवार रखा गया है और इसमें दो पालियों में यह मतगणना की जाएगी। प्रथम पाली प्रातः आठ ए एम से आठ पी एम, द्वितीय पाली रात्रि आठ पी एम से जब तक समाप्त नहीं हो जाती तब तक चलती रहेगी। और आज हम बातचीत करेंगे मतगणना किस प्रकार से की जाती है जब हम एक टेबल पर बैठ जाते हैं, उस प्रकार से किस प्रकार से काउंटिंग करते हैं, किस प्रकार से प्रपत्र भरा जाता है, उस पर आज हम चर्चा करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें और हाँ, शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही आप हमारे YouTube चैनल के व्हाट्सएप ग्रुप से यदि जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे मतगणना, मतगणना किस प्रकार से प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो सबसे पहले एक मेज़ पर हमें बैठा दिया जाता है और उसमें सहायक एक सुपरवाइज़र भी होता है, तो और उसमें हमें एक सामान भी दिया जाता है। जैसे सामान है, सामान इस प्रकार की होती है एक मेज़ के लिए। सामान्यतः मतगणना के लिए निम्नलिखित सामान, सामान की आवश्यकता होगी। मेरा आज गला दुख रहा है तो सम-, संभव है कि मेरी आवाज़ भी कम निकल रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। मेज़ पर मतगणना की व्यवस्था हेतु एक मेज़ की दशा में प्रति न्याय पंचायत सामग्री कौन सी है? नंबर एक डाटा पेन, चार मद होंगे क्योंकि एक मेज़ पर चार, कम से कम चार हो, होते हैं, उसी, उसी हिसाब से ये सामान रखा गया है। सादा कागज़, गीला स्पंज अथवा छोटे प्याले में पानी, धागा, रबड़ बैंड, पेपर वेट, मतगणना प्रपत्र, गणना पर्ची, गणना पर्ची जो सभी में लगाई जाती है, और ब्लेड, आलपिन का गत्ता। ये हमें सामान मिलता है। और दूसरा सामान भी मिलता है सील बंद करने के लिए। जब हम सील कर देते हैं, काउंट कर देते हैं, काउंटिंग करने के पश्चात हमें ये सामान की ज़रूरत होती है। मतपत्रों आदि की गणना के बाद सील करने की व्यवस्था हेतु प्रत्येक मतगणना केंद्र में न्याय पंचायतवार सामग्री कौन सी प्राप्त होती है? देखिए, मतपत्रों की पैकेटिंग के लिए बांसी कागज फुल पैंतीस पिछहत्तर सीट, नंबर दो सुतली, नंबर तीन सीलिंग्स वैक्स, मोमबत्ती लंबाई दो सौ एम एम, स्टैम्प पैड बड़ा, रबड़ स्टैम्प निरस्त की मोहरें, धातु की मोहर, कैलकुलेटर, सूजा, आलपिन का पत्ता। मतगणना के दौरान जो मतपत्र निर्वाचन अधिकारी, सहायक निर्वाचन अधिकारी द्वारा अस्वीकृत किए जाने वाले जाने योग्य पाए जाते हैं, उन्हें अस्वीकृत किया जाने के लिए विभिन्न कारणों को दर्शाने वाली रबर की मोहर परिशिष्ट दो कै में दिए गए नमूने के अनुसार की व्यवस्था करनी होगी। इसे स्थानीय स्तर पर तैयार किया जाएगा। तो ये परिशिष्ट दो को दो कै जो है हम इसे आगे बताएंगे क्योंकि इस पर ही काफ़ी निर्भर करता है।
दिए गए नमूने के अनुसार व्यवस्था करनी होगी। इसे स्थानीय स्तर पर तैयार किया जा सकता है। इस परिशिष्ट दो कै को हम आगे बताएंगे। और चलते हैं मतगणना प्रक्रिया की तरफ के जब हम मेज बैठ जाते हैं तो प्रक्रिया किस प्रकार से चालू की जाती है। तो प्रत्येक मतगणना स्थल पोलिंग स्टेशन के संबंध में मतगणना का कार्य निम्न निम्नांकित प्रकार से किया जाएगा कि जैसे कि मतपेटिका खोली जाए, निर्वाचन अधिकारी, सहायक निर्वाचन अधिकारी मतपेटिका के अभिज्ञान को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से उसे उसमें बनाए रखे चिन्हों की जांच करेगा। खैर, उपर्युक्त रीति से मोहरों आदि की समाधान समाधान कारक जांच कर लिए जाने पर मतदान स्थल की मतपेटिका को खोलकर उसमें से सभी मतपत्र गणना मेज पर निकाल जाएंगे, निकाले जाएंगे। मतगणना अभिकर्ताओं को यह देख लेने का अवसर दिया जाएगा कि उन मतपेटिकाओं में से सभी मतपत्र बाहर निकाल दिए गए हैं और वे पूर्णतः खाली हो गए हैं। इस बात की सावधानी रखी जाएगी कि मतपत्रों को मतपेटिकाओं से बाहर निकालते समय कोई मतपत्र इधर उधर न होने पाए। गणना की मेज पर ग्राम पंचायतवार मतदान स्थलों की मतपेटिकाएं रखी जाएंगी। यदि एक मतदान स्थल पर एक से अधिक मतपेटिकाएं प्रयुक्त हुई हों तो ऐसी सभी मतपेटिकाओं को उसमें संबंधित ग्राम पंचायतों को हो रही मतगणना की मेज पर एक साथ रखा जाएगा। गणना की मेज पर संबंधित मत मतदान स्थल पर प्रयुक्त समस्त मतपेटिकाओं के साथ मतपत्रों का लेखा भी दिया जाएगा। जो हम देकर आते हैं मतपेटिका के साथ और एक ओपन देकर आते हैं तो वो हमें वापस मिलेगा। और मतपेटिका से प्राप्त मतपत्र लेखा भाग एक के अनुसार मतपत्रों का मिलान करके उसे मतपत्र लेखा भाग दो परिशिष्ट तीन द्वारा भरा जाएगा। जैसे हम मतपत्र लेखा एक भरते हैं, उसके पीछे आपने देखा होगा कि मतपत्र लेखा दो भी लिखा लिखा था, तो वो हमें भरना होगा और वो परिशिष्ट तीन के अनुसार भरना होगा। इन परिशिष्ट और जितने भी प्रपत्र हैं इनको भी हम भरकर आपको बता देंगे।
आगे चलते हैं। मतगणना कक्ष हाल में किसी मध्य स्थल पर प्रयुक्त दोनों मतपेटी, मतपेटियां प्रथम ग्राम पंचायत प्रधान, ग्राम पंचायत सदस्य तथा द्वितीय पंचायत के पंचायत सदस्य की दृढ़ कक्षा से एक साथ लाई जाएंगी। तो ये एक साथ तो लाने का मतलब नहीं है, क्योंकि अब सिर्फ एक ही, पहले एक ही मतपेटी को भरा जाता है। ये पहले था कि जब अलग-अलग मत मतपेटियों को भरा भरा जाता था, लेकिन अब ये फिर चेंज हो गया था, तो अब एक मतपेटी भर जाने पर ही एक लाई जाती है। तो ये पूरी मतपेटी लाई जाएगी। आगे चलते हैं। ये हमारा भाग दो है। मेरी आवाज़ कुछ बैठी बै, बैठ बैठ गई है, गला दुख रहा है, बोलने में परेशानी हो रही है, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। मतपत्र लेखा भाग दो मत गणना के समय भरा जाएगा। मत पेटिका में पाए गए कुल मतपत्रों की संख्या यहाँ लिखी जाएगी और यदि कोई अंतर है तो उसका उल्लेख कर दिया जाएगा। आगे चलते हैं क्योंकि मैटर काफ़ी है। ऐसा क्षेत्र सदस्य या जिला पंचायत सदस्य एवं क्षेत्र पंचायत सदस्य की मतपेटी ग्राम ग्राम पंचायत प्रधान, ग्राम पंचायत सदस्य का मतपत्र पाया जाता है। तो तो ये तो चीज़ छोड़ दीजिए, आगे चलते हैं। चय चय में भी कोई खास चीज़ नहीं है और इसमें आगे चलते हैं। इसमें एक गड्डी बना ली जाएंगी। मतगणना मेज पर मैं ये अलग अलग मेज बना दी जाती है। इसके उसमें पहले जो बताया था कि अलग अलग प्रधानिक और सदस्य का और क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत का अलग अलग बनाई जाएंगी, ये उस विषय में दिया हुआ है। लेकिन अब जबकि सारी मत पे एक ही मतपेटी में सभी को मिला दिया गया है, डलवा दी गई है, तो ये प्रश्न ही नहीं उठता है। तो अब एक मतपेटी खुलेगी और उसकी में से ही गड्डियाँ गुननी शुरू कर छटनी शुरू हो जाएगी। उन्हें अलग अलग छांट करके पदवार पचास पचास की गड्डी में स्लिप लगा दी जाएगी। तो ये उनको जो वहाँ मतगणना अभिकर्ता होंगे उनको दिखा दिया जाएगा और पचास पचास की गड्डी वहाँ पर अलग अलग कर दी जाएंगी। और जो कुछ ऐसी लगती है कि हाँ ये संदिग्ध है तो वो हमें उसको मतगणना को अभिकर्ता को दिखा देनी होगी और फिर हमें सुपरवाइज़र के माध्यम से वो अंतिम निर्णय उसको लेना होगा। तो इस पर जितनी भी होगी हमें पचास पचास की गड्डी बनानी होंगी और यदि आखिरी बच जाती है तो उसकी कोई बात है ही नहीं। यदि एक मध्य स्थल पर एक से, अब ये मेन चीज़ है, ये जो काला सा दे रखा है इस पर बात करते हैं। यदि एक मध्य स्थल पर एक से अधिक ग्राम पंचायत सदस्य वार्ड का निर्वाचन हुआ है तो एक मतदेय स्थल की मतपेटी में प्राप्त मतपत्रों को उलटकर उनके पीछे सुभेदक सील में वार्डों के क्रमांक देखकर छटनी कर ली जाएगी। तो जैसे कि आ, आपके सामने परिस्थिति आई होगी कि सदस्यता पर आई होगी अथवा क्षेत्र पंचायत पर भी <laughs> आ सकती है कि एक क्षेत्र पंचायत के के दो वार्ड हैं, उनके अलग अलग बनाने पड़े हैं, तो उससे कैसे पहचान चलेगी? जब आप वो मोहर लगाई होगी, आपने फिलअप किया होगा, उसके पीछे आपने वार्ड संख्या लिखी होगी, तो उस सुभेदक जो वह वार्ड लिखे हुए हैं, सुभेदक सील में जो वार्ड लिखे हुए हैं उनको देख करके उनकी छटनी की जाएगी और अलग अलग गड्डी बनाई जाएंगी। आगे है हमारा, उपयुक्त कार्रवाई पूरी होने पर पदवार मतगणना प्रारंभ की जाएगी। पहले ग्राम पंचायत, अब देखिए इसका एक क्रम है। अब यहाँ बात आ जाती है, POINT नंबर दो पर आ जा, बात आ जाती है, क्या आ जाती है कि सबसे पहले हम किसका करेंगे, गड्डी किसकी करेंगे, गणना किसकी करेंगे, सदस्यता कर, की करेंगे, उसके बाद करेंगे हम ग्राम प्रधान की, उसके बाद करेंगे क्षेत्र पंचायत की और उसके पश्चात करेंगे हम जिला पंचायत की। इस प्रकार से हम उनकी गणना करेंगे, उनकी काउंटिंग करेंगे। तो देखते हैं, उपर्युक्त कार्रवाई पूरी होने पर पदवार मतगणना प्रारंभ की जाएगी। पहले ग्राम पंचायत सदस्य पद के लिए डाले गए मतपत्रों की गणना की जाए। इसके बाद ग्राम पंचायत प्रधान पद के लिए डाले गए मतपत्रों की गणना की जाए। क्योंकि सदस्य ग्राम पंचायत के लिए डाले गए मतपत्रों में मतदान स्थल से संबंध सभी वार्डों के मतपत्र सम्मिलित होंगे, इसलिए मतपत्रों को उलटकर उनके पीछे अंकित सुभेदक सील में वार्डों के क्रमांक देखकर छटनी कर ली जाए और फिर उनकी वार्डवार गड्डियां बनाकर उन्हें रबर बैंड से बांध दिया जाएगा। तत्पश्चात प्रत्येक वार्ड की गड्डियों की उम्मीदवार प्रत्याशीवार छटाई की जाएगी तथा बारी-बारी से गणना प्रारंभ की जाएगी। इसके पश्चात प्रधान पक्ष में डाले गए मतपत्रों की मतपत्रों की उपर्युक्त प्रक्रिया के अनुसार अलग-अलग गड्डियां की गणना उम्मीदवार प्रत्याशीवार कर ली जाएगी। अब आगे है मतगणना पार्टी दो द्वारा उसी प्रकार मतगणना स्थल पर क्षेत्र पंचायत, तो ये इसे छोड़ दीजिए। तो इस प्रकार ये इसमें वही चीज़ है। तो आगे चलते हैं। तो हम हमें ये गणना अलग-अलग, ये उम्मीदवार वार और प्रत्याशी वार अलग-अलग कर लेनी कर लेनी होगी और उसकी फिर हम काउंटिंग कर लेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। अब है पचास पचास की गड्डियाँ बनाई जाएंगी। यदि एक मध्य स्थल पर एक से अधिक क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत सदस्य वार्ड का निर्वाचन हुआ हो तो ऐसे मतदेय स्थलों की मतपेटी में प्राप्त मतपत्रों को उलटकर उसके पीछे अंकित सुभेदक सील के वार्डों के क्रमांक देखकर छटनी कर ली जाएगी, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ। आगे चलते हैं। मध्य स्थल पर ग्राम पंचायत वार्ड की संख्या अधिक होने से यह संभव है कि क्षेत्र पंचायत अथवा जिला पंचायत सदस्य की मतपेटी की गणना प्रधान एवं ग्राम पंचायत सदस्य के मतपेटी की गणना से पहले संपन्न हो जाए। अतः यह किया जाए कि दोनों मतपेटी को मतपेटी खोलने अथवा पदवार मत मतपत्र अलग-अलग करने के उपरांत सभी पहले ग्राम पंचायत सदस्य की गणना की जाए और उसके बाद क्षेत्र प्रधान, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत की जाए। POINT नंबर तीन पर जाते हैं। गड्डियाँ बांधते समय यह ध्यान रखा जाएगा क्या कोई मतपत्र निम्न आधारों में से किसी किसी भी आधार पर रद्द करने योग्य तो नहीं है। अब बात आ जाती है कि जब हम छटनी करते हैं तो उसमें किन मतपत्रों को हम रद्द करें और किन मतपत्रों को हम रद्द नहीं करें, तो ये हम उस चीज़ को बताने की कोशिश करेंगे। तो अस्वीकृत किए जाने वाले मतपत्रों के आधार पर चित्र में परिशिष्ट दो में दर्शाया गया है, जो हम आगे बताएंगे। जब सामने की ओर से कोई भी निशान लगा हो, जब सामने की ओर कोई भी निशान लगाने हो, या दूसरा है निशान इसके प्रयोजनार्थ दिए गए उपकरण से भिन्न उपकरण या तरीके से लगाया गया हो। नंबर तीन, जब निशान खाली स्थान पर हो, अर्थात पृष्ठ भाग पर या पूरी तरह से उपेक्षित स्थान पर लगा हो, जैसे बीच में जाता है। और नंबर चार, जब दो या दो अधिक प्रत्याशियों के सामने निशान लगा हो। नंबर पाँच, जब उस पर कोई लेख या निशान हो जिससे मतदाता की पहचान हो सकती हो। नंबर छः, जब मतदाता इतना कटा फट, जब मतपत्र इतना कटा फटा हो कि इसकी पहचान नहीं की जा सकती हो, या जब मतपत्र प्रमाणित न हो या यह स्वी नकली हो। नंबर आठ, निशान चुनाव चिन्ह को विभाजित करने वाली रेखाओं के मध्य अंकित किया गया हो। तो इन जो इन प्रकार की ये आठ प्रकार की परिस्थिति आती है, आठ प्रकार आठ प्रकार की परिस्थिति आने पर हम उस मतपत्र को अस्वीकार कर देंगे, उसको सही नहीं मानेंगे, उसको सुपरवाइज़र को दे देंगे और उन पर अंतिम निर्णय वही करेंगे। परिशिष्ट दो, निशान चुनाव चिन्ह विभाजित करने वाली रेखाओं के बीच मध्य लग जाना। देखिए जैसे यहाँ पर ये बीच में लगा है तो ये क्या है, ये संदिग्ध है, इसका पता नहीं चल पा रहा है कहाँ पर है। इसी प्रकार से नंबर दो है मतदाता की पहचान के साथ। अब यहाँ देखिए यहाँ क्या करा है कि यहाँ मोहर तो लगाई है लेकिन साथ में उसने अपना नाम भी चिन्हित कर दिया है। आगे चलते हैं और नंबर तीन इसमें क्या करा है, क्या चीज़ हो सकती है, दो या दो से अधिक प्रत्याशियों के सामने निशान लगाना। तो इसने इसने मतदाता ने क्या करा है कि यहाँ पर भी मोहर लगा दी और यहाँ पर भी मोहर लगा दी है, तो इस प्रकार की ये भी रद्द मानी जाएगी, ये अस्वीकार किया की जाएगी। अब चलते हैं POINT नंबर चार, कोई निशान नहीं लगा। अगर किसी मत कोई मतदाता आता है और वो किसी पर भी मतदाता मोहर नहीं लगाता है तो ये भी अस्वीकृत की जाएगी। और ये हमारे गड्ढिया बांधते समय ध्यान रखा जाएगा कि क्या कोई मतपत्र निम्न आधारों में से किसी आधार पर रद्द करने योग्य तो नहीं है। तो ये वही POINT है जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। आगे चलते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। मतपत्रों की उम्मीदवारों को दिए गए मतपत्रों के अनुसार छांट लिया जाएगा। संदिग्ध मतपत्रों को जो निर्वाचन अधिकारी द्वारा अस्वीकृत कर जाने वाले को एक मंडल में अलग रख दिया जाएगा। जो अस्वीकृत हैं, मान लीजिए रद्द करने वाले हैं, उनको हम अलग कर देंगे, कि अलग बंडल बना देंगे। और मतदेय स्थल पर प्राप्त वैध एवं संदिग्ध मतपत्रों के बंडल मतपत्रों की प्रविष्टि गणना पर्ची प्रपत्र 43 में रखी जाएगी। नंबर पाँच क्या कहता है? प्रत्येक उम्मीदवार के वैध मतपत्रों के मंडलों को एक साथ बाँध दिया जाएगा और इस पर गणना पर्ची परिशिष्ट पाँच प्रपत्र 43 लगा दी जाएगी, जिसमें उन मंडलों को कुल संख्या, उम्मीदवार का नाम लिखा जाएगा। संदिग्ध मतपत्रों का अलग अलग मंडल बनाया जाएगा, उस पर पर्ची लगाई जाएगी और उस पर्ची पर शब्द संदिग्ध मतपत्र अथवा तथा संदिग्ध मत पत्रों की कुल संख्या लिखी जाएगी। जो आप संदिग्ध हैं, आपके रद्द हैं, उनको आप संदिग्ध लिख देंगे और उन पर संख्या लिख देंगे और उसको आप सुपरवाइज़र को दे देंगे। और नंबर छः क्या है हमारा? मतपत्र की गणना के बाद ग्राम पंचायत के सदस्यों व ग्राम प्रधानों के मतों का विवरण क्रम से निर्धारित प्रपत्र 44। इन सभी का जितने भी हाँ ये प्रपत्र हम हम बनाएँगे, इनकी काउंटिंग करेंगे, इन सभी का अलग अलग प्रपत्र बना जाएगा। तो इन चीज़ों का भी ध्यान रखना होगा। जैसे कि ग्राम पंचायत सदस्य का जब हम काउंटिंग कर लेंगे तो प्रपत्र 44 भरना होगा। ग्राम प्रधान, ग्राम पंचायत प्रधान के लिए हम जब हम काउंटिंग भर लेंगे और उसका फॉर्म भरना होगा तो उसके लिए करना पड़ेगा प्रपत्र 44, 40, 45 और 46, भाग एक, भाग दो, प्रपत्र 46। और क्षेत्र पंचायत का जब हम काउंटिंग करेंगे और इसकी काउंट भरेंगे तो होगा भाग एक प्रपत्र 47 और भाग दो प्रपत्र 48। इसी तरह से जिला पंचायत सदस्य के लिए हम जब भरेंगे इसका प्रपत्र भरेंगे तो भाग एक प्रपत्र उनचास, भाग दो प्रपत्र उनचास, पचास और उड़न भाग तीन प्रपत्र इक्यावन, इस प्रकार के इसके ये तीन भरे जाएँगे। तो अब बात चलते हैं आगे। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। एक निर्वाचन किसी उम्मीदवार के प्रतीक के सामने एक से अधिक चिन्ह लगा सकता है, उससे न तो मतपत्र अमान्य होगा और न ही प्रश्नगत उम्मीदवार के पक्ष में दिया गया <laughs> मत अवैध होगा। आगे है, यदि मूल निशान वास्तव में एक उम्मीदवार के स्तंभ में लगा गया, लगाया गया है, परंतु मतपत्र को किसी प्रकार मोड़ने के फलस्वरूप उसकी किसी अन्य उम्मीदवार उम्मीदवार परंतु किसी प्रकार के मोड़ने के फलस्वरूप उसके किसी अन्य उम्मीदवार के स्तंभ में छाया आ जाती है, तो ऐसा मत मूल निशान के उम्मीदवार के पक्ष में दिया गया माना जाएगा।
जहाँ चिन्ह इस प्रकार से लगाया जा गया है कि उसका एक भाग जो उम्मीदवार के बीच विभाजित करने वाली रेखा को छूता हो और या पार करता हो, तब तो निश्चित रूप से यह संदिग्ध मत का मामला नहीं होगा। यह यदि चिन्ह की ऐसी की स्थिति ऐसी है कि उसे पर्याप्त निश्चितता के साथ सूचित होता है कि मतदाता एक खास उम्मीदवार के पक्ष में अपनी इच्छा व्यक्त करने के लिए उक्त उम्मीदवार के प्रतीक के सामने चिन्ह लगाना चाहता है, तब उम्मीदवार के पक्ष में मत के रूप में मान लेना चाहिए। चिन्ह का प्रत्येक मामला जिसके बारे में विवाद है या जिसके बारे में गणना लिपिक को स्वयं संदेह है, निर्वाचन अधिकारी को उसके आदेश के लिए अभिदिष्ट किया जाएगा। और छह है इसका समान संख्या के निर्वाचन प्रतीकों वाले ऐसे मतपत्र जिनके पीछे वार्ड संख्या पीठासीन अधिकारी द्वारा अंकित नहीं की गई हो, मतपत्रों की छटाई के स्तर पर ही उन पर अंकित अनुक्रमांक या पीठासीन अधिकारी के अमुक वार्ड के लिए जारी किए गए मतपत्रों के अनुक्रमांक तथा पीठासीन अधिकारी द्वारा दिए गए मतपत्र लेखा में उल्लिखित अनुक्रमांक के आधार पर अभिज्ञापित करके संबंधित वार्ड की गणना ही शामिल किया जाएगा। तो ये हमारा छह जो है, ये कभी कभी भी इस प्रकार की बातें आ जाती हैं, तो इस पर हमें ध्यान रखना होगा। और छह है हमारा सुवेदक सील एवं अथवा वार्ड क्रमांक न होने की स्थिति में जारी किए गए पीठासीन अधिकारी द्वारा तैयार किए गए मतपत्र लेखा में मतपत्र अनुक्रमांक के आधार पर गणना के दौरान मतपत्र छटाई किए जाने के स्तर पर ही ऐसे मतपत्रों को गणना में शामिल किया जाएगा, किंतु जिस मतपत्र के पृष्ठ भाग पर पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर नहीं है वह अवैध माना जाएगा और रद्द कर दिया जाएगा। ये स्पष्ट है कि अगर मतपत्र के पृष्ठ पर पीठासीन का हस्ताक्षर नहीं है, कोई छूट जाता है तो वो रद्द कर दिया जाएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें।